हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my official YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों एक नए वीडियो और एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि ALLAHABAD HIGH COURT से है। साथियों इसमें आज हम बात करेंगे लॉ ट्रेनी का जो स्क्रीनिंग टेस्ट होने वाला है उसी के essay से रिलेटेड हम यहाँ पे चर्चा करेंगे कि किस तरह से आपको essay लिखना होता है एग्जामिनेशन में, अगर स्क्रीनिंग टेस्ट देने जा रहे हैं या फिर आप किसी भी एग्जामिनेशन का मेंस एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं तो आपको कैसा essay लिखना होता है, उन्हीं सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे एक एक करके चर्चा करने वाले हैं। साथियों यहाँ पर देखिए, मैंने आपके लिए essay खुद अपने हैंड राइटिंग में लिख करके मैं लेकर के आया हूँ। अगर आपको लगता है कि ये essay आपके पास भी होना चाहिए तो साथियों आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जो कि LAW with RONIT के नाम से है। आप टेलीग्राम पे सर्च कर लेंगे, आपको मिल जाएगा और वहाँ पे आप इसको ज्वाइन करके वहाँ से एज यूजुअल पी डी एफ भी आप इसका पा सकते हैं। साथियों एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको और शेयर कर लूँ, फिर इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। साथियों मैंने आपको इसका टॉपिक भी बता दिया है, essay का पूरा टॉपिक हिंदी का मैंने पैंतीस टॉपिक बता दिया है कि हाँ ये ये टॉपिक आप क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं अपने स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए, ठीक। और इंग्लिश के भी मैंने पंद्रह टॉपिक बता दिए हैं, तो आपने अगर वो सेशन भी नहीं ऑब्जर्व किया हो तो वो सेशन भी आप देख लीजिएगा। आपको प्ले लिस्ट के अंतर्गत लॉ ट्रेनी का एक प्लेलिस्ट बना होगा, उसी के अंतर्गत सारा वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा। अब साथियों हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो आज मैं टॉपिक लेकर के आया हूँ ये है the blessing of science, science and human happiness. इसी प्रकार के टॉपिक आपके एग्जामिनेशन में मिलेगा और इसी पे आपको क्या करना होगा साथियों, इसी पे आपको अपना एक essay फ्रेम करना होगा। और देखिए यहाँ पे या तो और लगाया है बीच में, कह रहा है ब्लेसिंग ऑफ साइंस के बारे में हमको बताना है या फिर साइंस एंड ह्यूमन हैप्पीनेस के बारे में हमको बताना है। तो जब कभी भी हम अपने essay को फ्रेम करते हैं तो साथियों हमको क्या क्या लिखना होता है। सबसे तो पहले हमको essay का इंट्रोडक्शन लिखना होता है। इंट्रोडक्शन हमने लिख दिया। यूज़ ऑफ साइंस के बारे में हम लिखेंगे कि जो विज्ञान का हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो साइंस के द्वारा हमको चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं, उसके क्या क्या इस्तेमाल है, किस किस प्रकार के इस्तेमाल हैं, उसके बारे में हम लिखेंगे। फिर लास्ट में हमको क्या लिखना होता है, कंक्लूजन लिखना होता है। और उसके बाद से जैसे ही कंक्लूजन लिख देते हैं हमारा एक essay जो होता है वो कंप्लीट हो जाता है। तो आप इसमें देखिए किस प्रकार से मैं पहले इंट्रोडक्शन दूंगा, फिर यूजेज ऑफ साइंस को दिखाऊंगा, फिर कंक्लूजन को शो करूंगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन में साथियों कर रहा है we are living in the age of science. सबसे पहले आपको पता ही है कि हम लोग किस सदी में रह रहे हैं, हम विज्ञान की सदी में रह रहे हैं, क्योंकि मोबाइल जो हम लोग चला रहे हैं विज्ञान की देन है, जो हम एसी चला रहे हैं विज्ञान की देन है, जो हम फैन चला रहे हैं विज्ञान की देन है। मीन्स कि हम चारों तरफ से विज्ञान से घिरे हुए हैं। तो वही कह रहा है we are living in the age of science. Science affects man and women in Two ways. ये दो प्रकार से मैन और वुमेन को अफेक्ट कर रहा है। It has provided it has provided man with a number of medical comforts. हमको क्या दे रहा है, विज्ञान का ही देना है कि आज हमको तमाम प्रकार के मैकेनिकल कंफर्ट्स हमको मिल रहे हैं। अब मैकेनिकल कंफर्ट्स की अगर हम बात करते हैं साथियों, पंखा है, टीवी है, फ्रिज है, गीजर है, वॉशिंग मशीन है, ये सभी क्या है, सभी के सभी हमारे लिए एक मैकेनिकल कंफर्ट के तौर पे ये काम कर रहा है। अगर ये सारी चीज़ों को हटा दिया जाए तो क्या हम अपने जीवन को अच्छे से बिता पाएंगे? अगर आपसे मोबाइल ले लिया जाए, आपसे टीवी ले लिया जाए, आपसे पंखा ले लिया जाए, आपका जो भी वाटेवर जो भी साइंस से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सारी चीज़ों को आपको ले लिया जाए तो आप अपना जो जीवन यापन है वो कंफर्टेबल आप नहीं बिता सकते हैं। साथ ही साथ कर रहा है एंड मेडिकल फैसिलिटीज़, एक तो आपको वो मैकेनिकल कंफर्ट भी दे रहा है और ये मेड और ये मेडिकल फैसिलिटीज़ भी दे रहा है। मेडिकल फैसिलिटीज़ की बात कर रहे हैं तो इस समय इतने अच्छे अच्छे आधुनिक एक्सरे मशीन आ गए हैं, एम आर आई मशीन आ गया है। किसी भी बीमारी का अगर आपका इलाज नहीं हो पा रहा है तो उसके भी क्या है, उसके भी विज्ञान के द्वारा नया नया इलाज खोजा जा रहा है कि किस प्रकार से आपको सही किया जा सके। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सभी के सभी चीज़ आप इंट्रोडक्शंस में आप अपने डाल सकते हैं। It also affecting the opinions of the man and women. ये जो विज्ञान है ये मैन एंड वुमेन्स के ओपिनियन को भी क्या करके रखा है, बदल करके रखा है। आगे कह रहा है साथियों, concerning the various things of this world, previously the earth was supposed to be a flat flat disc. जो अर्थ था वो एक खाली डिस्क के तौर पर था, लेकिन अगर हम आज के परिप्रेक्ष्य में बात करें, today we can hardly find a person who has don't believe that the earth is a round. आगे कर रहा है, we also know that the sky is not a roof or a solid mass but merely empty having. आगे देखिए साथियों कह रहा है अ फ्यू हेवनली बॉडीज। ये क्या कर रहा है, ये कुछ हेवनली बॉडीज के द्वारा इसको निर्मित किया गया है। आगे कर रहा है here and there similarly, अगर हम साइंस को देखें, कह रहा है similarly science has revealed to us our origin in the world of the nature instead of being the creations of God, humans are but highly developed animals. अब क्या हो रहे हैं, अब सभी चीज़ों में साइंस का इस्तेमाल किया जा रहा है और साइंस के इस्तेमाल से क्या किया जा रहा है, हर एक चीज़ को विकास के तौर पे हम लोग देख रहे हैं। तो यही सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। अब आगे देखिए दोस्तों क्या कर रहा है, कह रहा है science has science has already improved living conditions of man. विज्ञान हमारे लिविंग कंडीशंस को इम्प्रूव कर दिया है। ही और she benefits by the application, सबको तमाम प्रकार के एप्लीकेशंस दिए हैं। Driving motor cars, omni bus instead of horse horse drawn vehicle, being treated being treated for diseases by a doctor or surgeon rather than A priest or witch witch and being killed and automatic automatic pistol or shell. कहने का मतलब ये है कि साइंस ने आपको हर एक चीज़ दिया है। पहले के ज़माने में क्या हुआ करते थे, पहले के ज़माने में अगर कोई भी समस्याएं हमको होती थी तो हम वैद्य जी के पास जाते थे, वैद्य जी को दिखाते थे, पता चलता था वैद्य जी उतने क्वालिफाइड होते नहीं थे, वो हमको मार डालते थे। लेकिन अब क्या आ गए, अब हमारे साथ उसी के तर्ज पे सर्जन साहब आ गए हैं। हम पुजारियों को ले जा करके दिखाते थे, ओझैती सोखैती कराते थे, तमाम प्रकार की चीज़ों को करते थे और वो ऑटोमेटिकली हमको क्या करते थे, मार ही देते थे। और साइंस जब से आ गया है तो सभी चीज़ों का क्या हो गया है, जो इलाज है हमारे लिए इलाज सस्ता भी हो गया है और हमारे लिए रिलैक्सेशेबल भी हो गया है। आगे देखिए कह रहा है कि various means of transportation and communication, ये सभी हमको विज्ञान की ही then है। हमको ट्रांसपोर्टेशन मिल रहा है, कम्युनिकेशन मिल रहा है, having shortened time and space. आगे कर रहा है motor car, railways, steam ships and airplanes have made our journey safe and quick. ये सभी चीज़ों के बारे में आपको पता है कि ये सभी किसकी then है, सभी का सभी विज्ञान का then है कि हमको कार मिल रहा है, रेलवे मिल रहा है, स्टीम शिप्स मिल रहा है, एरोप्लेन मिल रहा है, ये सब साइंस ही हमको दे रहा है। We can travel from one place to another in one time. एक टाइम में हम, एक दिन में हम चाहें तो कहाँ से कहाँ तक घूम करके चले आएंगे, by the plane, by the airways, by the waterways, जो भी what ever आप मीन्स यहाँ पे इस्तेमाल करना चाहते हो। नेक्स्ट करा the telephone, the telegraph and the wireless have help man to send message message from one corner to the earth to the another in one time. आपके पास मोबाइल फ़ोन आ गया, आप एक क्लिक दबाएं तो आपका मैसेज चला जाएगा, चाइना चला जाएगा, रसिया चला जाएगा, अमेरिका चला जाएगा, फ्रांस चला जाएगा, और एक बटन वहाँ से अगर वो क्लिक कर रहे हैं तो आपके पास इंडिया में भी बैठे बैठे चलाएगा। तो ये किसकी then है साथियों, तो ये टेक्नोलॉजी की देन है। आगे कर रहा है electricity is the great greatest blessings blessings of science. Electricity, जो इलेक्ट्रिसिटी की सुविधा हमको प्रदान की जा रही है, ये भी एक ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग है किसकी, साइंस की। कह रहा है in domestic life electricity is the bone. Domestic अगर घरेलू की हम बात करते हैं तो ये बैकबोन है हमारा क्या, electricity. It keep our houses, roads and building lighted. It does may our small works like an obedient servant. ये हमारे लिए किस तरह से काम कर रहा है, एक ओबीडियंट सर्वेंट जो होता है उसी प्रकार से साइंस हमारे लिए एज अ ओबीडियंट सर्वेंट के तौर पे ये कार्य कर रहा है। It cooks our food. ये क्या करता है, साइंस की ही then है कि हम ले करके इंडक्शन पे कोई भी चीज़ को रख देते हैं, हमारे खाना को बना देता है, फूड्स को बॉयल कर देता है, मिल्क को, आर ओ वाटर जो हमारा चल रहा है, ये सब किससे चल रहा है, सब इलेक्ट्रिसिटी की देन है। Washer, iron our cloth and does may other task, even trains are running by it. और यहाँ तक कि भी अब इलेक्ट्रिसिटी का ऐसा then है कि ट्रेन को भी क्या किया जा रहा है, इलेक्ट्रिसिटी से ही चलाया जा रहा है। आपको पता है कि इस समय इलेक्ट्रिक ई वी वाहन भी निकाल दिए गए हैं, फोर व्हीलर भी इलेक्ट्रॉनिक वाहन निकाल दिए गए हैं, टू व्हीलर भी इलेक्ट्रॉनिक वाहन निकाल दिए गए हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी का हमारे देश में, हमारे समाज में बहुत ही बड़ा योगदान है। अगर हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी किसकी then है, तो साथियों ये विज्ञान का ही then है और विज्ञान का सबसे बड़ा योगदान है। Science has done wonderful work in our medical field, many new medicines have been invented, many Fatal diseases can now be easily cured, means कि जितने भी बीमारी थे सभी बीमारियों का क्या किया जा रहा है, अब विज्ञान के द्वारा नए नए उपचार निकाले जा रहे हैं। The inventions of radium and X-ray are very helpful to doctor. Doctors भी अब क्या करते हैं, अब वो भी हाईली डिजिटल हो गए हैं, वो भी तुरंत कहते हैं कि आप जाइए इसका एक्सरे करा करके लाइए, इसका एम आर आई करा करके लाइए, तुरंत बीमारी का क्या होता है पता चल जाता है। पहले के समय में ये सारी चीज़ें नहीं हो पा रही थी क्योंकि हमारे पास उतना हमारा साइंस डेवलप्ड नहीं था। It has it has produce test tubes baby. अब टेस्ट ट्यूब्स बेबी को भी क्या किया जा रहा है, प्रोड्यूस कर दिया जा रहा है। और ये किसकी then है, तो साथियों ये डायरेक्टली कहिए या इनडायरेक्टली कहिए, ये साइंस की देन है। In fact science has given eyes to the blindness. अंधे लोगों को साइंस जो है आंख दे दे रहा है, कान दे दे रहा है, लेग्स दे दे रहा है, हर एक चीज़ कौन प्रोवाइड कर रहा है, तो साथियों सभी के सभी चीज़ों को साइंस ही प्रोवाइड कर रहा है। आगे देखिए कर रहा है, क्योंकि हम साइंस के बारे में पढ़ रहे हैं तो साइंस की ही हम चर्चा यहाँ पे करेंगे। Science has help us in the development of agricultural and industry. Definitely सी बात है कि यहाँ पे भी हमारा साइंस हेल्प कर रहा है। It has help man to build dams and dig canals. There are tractors and other implements that can ploughing field, जिससे कि ट्रैक्टर्स इस समय निकाल दिया गया है, जो कि किसकी ही then है, विज्ञान की देन है। अगर विज्ञान नहीं रहता तो हमारा क्या होता, हमारा खेती भी, हमारा एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट भी इतना बूम नहीं कर पाता। आगे कह रहा है science is indeed a boon, it has become a part of our parcel of our life, but inventions of science should not be misused for the destructions of mankind. जो विज्ञान हमको दिया गया है, हम इस विज्ञान का क्या करेंगे, मिसयूज किसी भी तौर पे नहीं करेंगे। तो साथियों ये था आपका पूरा सेशन जो मैं आपके सामने लेकर के आया था। इन सभी चीज़ों को मैंने यहाँ पे आपको डिटेल में एनालिसिस कराने का कोशिश किया। साइंस से रिलेटेड जो भी चीज़ थे, जैसे भी हो सकते थे, सभी चीज़ों को मैंने बताने का आपको प्रयास किया। सबसे पहले मैंने आपको इंट्रोडक्शन बताने का काम किया, साथ ही साथ मैंने आपको उसके इम्पैक्ट को बारे में बताने का काम किया और लास्ट में कंक्लूजन मैंने आपको बताया। अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो साथियों आप अपने और भी फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर करें, जो कि अपना जिनका लगा है स्क्रीनिंग टेस्ट वो इसको क्या करेंगे, इसको ऑब्जर्व करेंगे और इसी तर्ज पे अपना वो इससे अपना तैयार कर सकते हैं अपने स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। साथियों अगर इसका टेलीग्राम चाहिए आपको तो टेलीग्राम LAW with RONIT के नाम से आप ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको इससे लगता है कि कोई क्वेरी है तो आप हमको इस नंबर पे कॉल भी कर लीजिए, अगर आपका जेन्युइन क्वेरी है तो। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।